Good afternoon friends NCERT की सीरीज़ में हम पढ़ रहे हैं CLASS 8 की हिस्ट्री और अब तक हम पढ़ चुके हैं चैप्टर नंबर फिफ्थ तक और हमारा चैप्टर नंबर सिक्स और ये चैप्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आई होप कि आप अपने पेन पेंसिल कॉपीज़ लेके बैठे होंगे और अपने नोट्स हमको खुद से रेडी करने हैं ताकि क्वेश्चन कैसे भी आए उसका हम आसानी से आंसर दे सकें। तो हमारा चैप्टर नंबर सिक्स है बुनकर लोहा बनाने वाले और फैक्ट्री मालिक। ठीक है, इसमें कई एक्ट होंगे जिसको आपको लिखना है। चलिए first of all see the picture. Picture आपको दिखाई दे रही है। ये क्या है? सत्रहवीं सदी में सूरत बंदरगाह, क्योंकि सूरत कहाँ है? वेरी गुड, ताप्ती नदी के किनारे है, तो ये वहाँ से और उसके बाद बंदरगाह पर व्यापारिक, ठीक है, भारत के पश्चिमी तट गुजरात में स्थित सूरत हिंद महासागर के रास्ते, ये हिंद महासागर का रास्ता है और सबसे महत्वपूर्ण बंदरगाहों में से एक था, जहाँ पे डच और ब्रिटिश व्यापारी जहाँ से सत्रहवीं सदी से शुरुआत से इस बंदरगाह का इस्तेमाल करने लगे थे जब हमारे भारत की खोज की गई। और चलिए स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को। तो कॉपी पेंसिल आप ले लीजिए। इस अध्याय में हम कपड़ा और लोहा व इस्पात उद्योग, इन दो उद्योगों का विशेष अध्ययन करते हुए देखेंगे कि ब्रिटिश शासन के अंतर्गत भारतीय कारीगरी और उद्योगों की दशा क्या थी। आधुनिक विश्व में औद्योगिक क्रांति की दृष्टि से ये दोनों ही उद्योग बहुत महत्वपूर्ण थे। सूती कपड़े के मशीन उत्पादन ने ही 19वीं सदी में ब्रिटेन को दुनिया का सबसे प्रमुख औद्योगिक राष्ट्र बना दिया था। 1850 के दशक से जब ब्रिटेन का लोहा और इस्पात उद्योग भी पनपने लगा तो ब्रिटेन दुनिया का कारखाना कहलाने लगा। ब्रिटेन दुनिया का कारखाना कहलाने लगा। कब कहलाने लगा? जब 1850 के दशक में ब्रिटेन का लोहा और इस्पात उद्योग पनपने लगे। ब्रिटेन के औद्योगिकरण और भारत पर ब्रिटिश विजय और उपनिवेशीकरण में गहरा संबंध था। हम अध्याय दो में देख चुके हैं कि ईस्ट इंडिया कंपनी ने व्यापारिक हितों की रक्षा करने के लिए किस तरह भारतीय भूभागों पर कब्जा करते हुए किस तरह व्यापार का ढांचा बदल गया, सब कुछ चीज़ें चेंज हो गई। अठारहवीं सदी के आखिर में ईस्ट इंडिया कंपनी भारत से चीज़ें खरीदती थी और उन्हें इंग्लैंड और यूरोप में ले जाकर बेच देती थी। इसी क्रय और विक्रय से उसे भारी मुनाफा होता था। जैसे जैसे ब्रिटेन का औद्योगिक उत्पादन बढ़ने लगा, वहाँ के उद्योगपति भारत को अपने औद्योगिक उत्पाद के विशाल बाजार के रूप में देखने लगे, क्योंकि हमारे यहाँ से जो थे मसाले और सूती कपड़े बहुत ज़्यादा अच्छे क्वालिटी के मिलते थे, तो वहाँ के जो व्यापारी थे वो अब भारत का रास्ता देखने लगे, यानी कि भारत में आने की सोचने लगे।
इस तरह ब्रिटेन से तैयार माल भारत के बाजारों में बेचने लगा, जिससे भारत शिल्पों और उद्योगों पर किस तरह असर पड़े ये देखें, क्योंकि वहाँ पे थी मशीनें और हमारे काम होता था हाथ से। डेफिनेटली है, जो हाथ से काम करेगा उसे काम नहीं मिलेगा तो काम तो उसका ठप हो ही जाएगा। भारतीय कपड़े और विश्व बाजारी, जो कपड़ा दिखाई दे रहा है बहुत ही सुंदर है, पटोला बुनाई इसको बोलते हैं, उन्नीसवीं सदी के मध्य में है। देखिए पटोला बुनाई जिसके अंदर one two three four five six, ये तो एक आपको इसका पीस ही दिख रहा है। चलिए पहले कपड़ा उत्पादन पर नज़र डालते हैं। बंगाल पर अंग्रेजों की विजय से पहले 1750 के आसपास भारत पूरी दुनिया में, भारत ध्यान देखिए, पूरी दुनिया में कपड़ा उत्पादन के क्षेत्र में औरों से कोसों आगे था। भारतीय कपड़े लंबे समय से अपनी गुणवत्ता और बारीकी कारीगरी के लिए दुनिया भर में मशहूर थे। दक्षिण पूर्वी एशिया, जावा, सुमात्रा और पेनांग तथा पश्चिमी एवं मध्य एशिया में इन कपड़ों का भारी व्यापार था। सोलहवीं शताब्दी से यूरोप की व्यापारिक कंपनियाँ यूरोप बेचने के लिए भारतीय कपड़े खरीदने लगी। इस फलते फूलते व्यापार और भारतीय बुनकरों के हुनर की यादें अंग्रेज, अंग्रेजी और अन्य भाषाओं में बहुत सारे शब्दों में आज भी जिंदा है। ऐसे शब्दों की जड़ों को ढूंढना और उनके अर्थ को जानना बड़े ही मज़ेदार है। ठीक है, अब ये हमको मिल गया। अब है शब्दों में इतिहास छुपा है, क्या है जरा देख लेते हैं। यूरोप के व्यापारियों ने भारत से आया बारीक सूती कपड़ा सबसे पहले मौजूदा इराक के मोसुल मोसुल शहर अरब के व्यापारियों के पास देखा। ठीक है, ध्यान से देखिए, यूरोप के व्यापारियों ने भारत से आया बारीक सूती कपड़ा सबसे पहले मौजूदा इराक के मोसुल शहर के अरब के व्यापारियों के पास देखा। यानी कि उन्होंने डायरेक्ट भारत से कुछ नहीं लिया, पहले कहाँ से लिया? अरब के मोसुल शहर से। इसी आधार पर वे बारीकी बुनाई वाले सभी कपड़ों को मसलिन या मलमल कहने लगे। क्यों? क्योंकि ये कहाँ से आया था? इस शहर से। इनको ऐसा ही लगा यूरोप को, इनको नहीं पता था कि ये जो सामान है ये हमारे भारत से आया है। मलमल कहने लगे। जल्दी ही यह शब्द खूब प्रचलित हो गया। मसालों की तलाश में जब पहली बार पुर्तगाली भारत आए तो उन्होंने दक्षिणी पश्चिम भारत में केरल के तट पर कालीकट में डेरा डाला। यहाँ से वे मसालों के साथ साथ सूती कपड़ा भी लेते गए। कालीकट से निकले शब्द को कैलिको कहने लगे। अब ये कालीकट पे आए तो कालीकट से क्या नाम हो गया? कैलिको हो गया। यानी उस कपड़े का नाम क्या हो गया फिर? बाद में हर सूती कपड़े को कैलिको ही कहा जाने लगा। अब आपने कैलिको एक्ट का नाम सुना होगा, अभी वो भी आएगा, ठीक है? तो कैलिको क्या है? कैलिको सूती कपड़ा ही है, उसका नाम हो गया कैलिको। ये पुर्तगालियों ने इसको नाम दे दिया, ठीक है? और यूरोप वालों ने क्या दे दिया? मसलिन दे दिया या मलमल नाम दे दिया। ऐसे बहुत सारे शब्द हैं जो पश्चिमी बाजार में भारतीय कपड़ों की लोकप्रियता की कहानी कहते हैं। अब एक पिक्चर है जिसमें हम देखेंगे कि एक ऑर्डर बुक का एक पेज है जिसमें सत्रह सौ तीस में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने कलकत्ता स्थित अपने नुमाइंदों के पास भेजा था और वहीं के मुताबिक वही वही मतलब जिसमें लिखते हैं ना मुताबिक उस साल कपड़े के पाँच लाख नवासी हज़ार थानों का ऑर्डर मिला था। यदि आप इस बही के पन्नों को पलट के देखते हैं तो पता चलता है कि इसमें सूती और रेशमी कपड़ों की 98 किस्मों का जिक्र किया गया है। यूरोपीय व्यापारी उन्हें पीस गुड्स कहते थे, जो आमतौर पर 20 गज लंबा और एक गज चौड़ा थान होता था। थान में मिलते हैं ना कपड़े। अब ये देखिए, ठीक है, ये 1730 और ये एक बार चलिए यहाँ पे देख लेते हैं। ये कपड़ों के नाम है सारे और ये इसका प्राइस लिखा हुआ है सब कुछ। List of the goods to be provide in the Bay of Bengal for the things going out in the year eighteen seventeen thirty. ठीक है, अब ये देखिए सारा ये बिल वगैरह बना हुआ है। ठीक, तो ये हो गया इनका बिल, यहाँ पे सामान आया। अब इसी वही में दी गई विभिन्न किस्मों के नाम को देखते हैं। थोक में जिन कपड़ों का ऑर्डर दिया जाता था उनमें छापेदार सूती कपड़े भी शामिल थे, जिन्हें ये व्यापारी शिंट कहते थे। जो हम लोग छीट कहते हैं ना, छीट, छीट का कपड़ा, तो ये लोग क्या कहते थे? शिंट कहते थे, H I N T. कोसा या कासा या बंडाना कहते थे। क्या आप जानते हैं कि अंग्रेजी का शिंट शब्द कहाँ से आया? हाँ, ये कहाँ से आया? ये हिंदी के छींट शब्द से निकला है। हमारे यहाँ छींट रंगीन फूल पत्तियों वाले छोटे छापे के कपड़े को कहा जाता है। 1680 के दशक तक इंग्लैंड और यूरोप में छापेदार भारतीय सूती कपड़ों की ज़बरदस्त मांग पैदा हो चुकी थी। आकर्षक फूल पत्तियों वाले बारीक रेशे और सस्ती कीमत की वजह से भारतीय कपड़े का एक अलग ही रुतबा था। क्योंकि सूती कपड़े थे तो सर्दी गर्मी दोनों में ही काम आते थे, ठंडे रहते थे और गर्मियों में सर्दियों में हमको बचा के रखते थे, तो इसकी डिमांड वहाँ भी बढ़ती चली गई। हल्के होते थे, सुंदर लगते थे, प्रिंट अच्छे होते थे और आज भी है।
इंग्लैंड के रईस ही नहीं, बल्कि खुद महारानी भी भारतीय कपड़ों से बने परिधान पहनती थी। बंडाना शब्द का इस्तेमाल गले या सिर पर पहनने वाले चटक रंग के छापेदार गुलूबंद के लिए किया जाता है। यह शब्द हिंदी के बांधना शब्द से आया है। ठीक? और ये देखिए, ये एक क्या है, मछलीपट्टनम आंध्र प्रदेश में बारीक कपड़े पर छपाई, चीड़ के कपड़े पर छपाई है ये उन्नीसवीं सदी में। ईरान और यूरोप निर्यात होने वाले छीट का एक बहुत बढ़िया उदाहरण है। से निकला है। इस श्रेणी में चटक रंगों वाली बहुत सारी किस्में कपड़ों, कपड़े आते थे जिन्हें बांधने या रंग साजी की विधियों से ही बनाया जाता था, यानी कि कलर किया जाता, जिसको हम लोग टाई एंड डाई कहते हैं। वहीं में दूसरी तरह के कपड़ों का भी ज़िक्र है, जिसका नाम उनके जन्म स्थान पर लिखा गया है, कासिम बाज़ार, पटना, कलकत्ता, उड़ीसा, चारपुर। इन शब्दों के व्यापक प्रयोग से पता चलता है कि दुनिया के विभिन्न भागों में भारतीय कपड़े कितने मशहूर हो चुके थे। एक और ये देखिए, यह बांधना डिज़ाइन बीसवीं शताब्दी के आरंभ में कपड़े के मध्य एक गुजराती लकीर, एक लकीर दिखाई दे रही है, ठीक है। इसमें क्या है कि ये ओढ़नी को दो बाँध कर रंगे गए थे, यानी कि बीच से उसको बाँध के तब इसको रंगा गया था, जिसको हम टाई एंड डाई कहते हैं। यूरोपीय बाजारों में भारतीय कपड़ा, अभी ये भी हम लोग पढ़ेंगे, पहले ये पढ़ लेते हैं। अठारहवीं सदी की शुरुआत तक आते आते भारतीय कपड़े की लोकप्रियता से बेचैन इंग्लैंड के ऊन और रेशम निर्माता भारतीय कपड़ों के आयात का विरोध करने लगे। क्यों? क्योंकि उनके जो क्या था, ऊन और रेशम के कपड़े ज़्यादा सेल नहीं हो रहे थे, भारत के कपड़े ज़्यादा सेल हो रहे थे। तो क्या किया इन लोगों ने, जो वहाँ के जो व्यापारी थे वो उसका विरोध करने लगे। इसी दबाव के कारण 1720 में ब्रिटिश सरकार ने इंग्लैंड के छापेदार सूती कपड़े छींट के इस्तेमाल पर पाबंदी लगा दी और एक कानून पारित किया। संयोगवश इस कानून को भी कैलिको अधिनियम कहा जाता है। उन्होंने कहा भाई ये कपड़ा आप इस्तेमाल नहीं करेंगे, जो यहाँ बन रहा है कपड़ा उसी को इस्तेमाल करिए। उस समय इंग्लैंड में नए नए कपड़े, कपड़ा कारखाने खुल रहे थे। भारतीय कपड़ों के सामने लाचार अंग्रेज़ कपड़ा उत्पादक अपने देश में भारतीय कपड़ों के प्रवेश पर पूरी पाबंदी चाहते थे ताकि पूरे इंग्लैंड में केवल उन्हीं का कपड़ा बिके। इस क्रम में इंग्लैंड की सरकार ने सबसे पहले कैलिको की छपाई उद्योग को ही सरकारी संरक्षण में विकसित कर दिया। अब सफ़ेद मलमल या बिना मांड वाले कोरे भारतीय कपड़े पर इंग्लैंड में ही भारतीय डिज़ाइन छापा जाने लगा। यानी कि अब कहाँ पे हो रही है छपाई? इंग्लैंड में भी हो रही है। भारतीय कपड़ों के साथ इस होड़ की वजह से इंग्लैंड में तकनीकी सुधारों की ज़रूरत दिखाई देने लगी। सत्रह में जॉन के ने स्पिनिंग जेनी का आविष्कार किया। इसमें क्या था? इसमें तकलियाँ बनी हुई थी जिसमें एक साथ आप धागे बना सकते हैं।
काफ़ी बढ़ गई। अठारह में रिचर्ड आर्कराइट ने वाष्प इंजन का आविष्कार किया, जिससे सूती कपड़े की बुनाई को क्रांतिकारी रूप में बदल दिया गया। अब बहुत सारा कपड़ा बेहद कम कीमत पर तैयार किया जा सकता था, क्योंकि पहले तो कपड़े हाथ से तैयार हो रहे थे, अब क्या हो रहे हैं, मशीनों से तैयार हो रहे तो जल्दी तैयार हो रहे और कम कीमत पे हो रहे। इसके बावजूद दुनिया के बाजारों में भारतीय कपड़ों का दबदबा अठारहवीं सदी के आखिर तक बना रहा। डच, फ्रेंच, ब्रिटिश और अन्य यूरोपीय व्यापारिक कंपनियों ने इस ने इस व्यापार से बेहिसाब मुनाफा कमाया। ये कंपनियाँ भारत आकर चांदी के बदले सूती और रेशमी कपड़े खरीदती थी। परंतु जैसा कि आप जानते हैं, जब इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल की राजनीतिक सत्ता मिल गई तो उसे भारतीय चीज़ें खरीदने के लिए चांदी मांगने की ज़रूरत नहीं रही। हम लोग पहले पढ़ चुके हैं, वो यहीं से सारा काम कर लेती थी। बुनकर कौन थे, ये भी देख लेते हैं हम लोग। बुनकर आमतौर पर बुनाई करने वाले समुदाय के कारीगर होते थे। वे पीढ़ी दर पीढ़ी इसी हुनर को आगे बढ़ाते थे। बंगाल के तांती, उत्तर प्रदेश, उत्तर भारत की या उत्तर प्रदेश के जुला या मोमिन जो कबीर दास जी से रिलेटेड है ना, आप कबीर कौन था? एक जुला थे, मोमिन इसको कहते हैं। दक्षिण भारत के साले व कैकुलार और देवांग समुदाय बुनकरी के लिए प्रसिद्ध थे। सूत काटना कपड़ा उत्पादन का सबसे पहला चरण था। ये काम अधिकांशतः महिलाओं के जिम्मे रहता था। चरखा और तकली घर घर में पाए जाते थे। धागे को चरखे पर काट कर तकली से लपेट दिया जाता था। जब कताई पूरी हो जाती थी तो बुनकर इस धागे से कपड़े बुनते थे। ज़्यादातर समुदायों में बुनाई का काम पुरुष करते थे। रंगीन कपड़ा बनाने के लिए रंगरेज इस धागे को रंग देते थे। छपाईदार कपड़ा बनाने के लिए बुनकरों को चिप्पीगर नामक माहिर कारीगरों की ज़रूरत होती थी जो ठप्पे से छपाई करते थे। हथकरघों पर होने वाली बुनाई और उससे जुड़े व्यवसाय में लाखों भारतीयों की रोजी रोटी चलती थी, लेकिन अब ये काम तो क्या हुआ, मशीनों से होने लगा। तब तब तो बड़ा प्रॉब्लम हो गई। ब्रिटेन में सूती कपड़ा उद्योग के विकास से भारतीय कपड़ा उत्पादकों पर कई तरह के असर पड़े। पहला, जब भारतीय कपड़े को यूरोप और अमेरिका के बाजारों में ब्रिटिश उद्योगों में बनने कपड़ों का मुकाबला करना पड़ता था। दूसरा, भारत से इंग्लैंड के कपड़ों का निर्यात मुश्किल होता जा रहा था क्योंकि ब्रिटिश सरकार ने भारत पर आने वाले कपड़ों पर भारी भरकम सीमा शुल्क थोप दिए थे। इंग्लैंड में बने सूती कपड़े ने 19वीं सदी की शुरुआत तक भारतीय कपड़े को अफ्रीका, अमेरिका और यूरोप के परंपरागत बाजारों से बाहर कर दिया था और इसकी वजह से हमारे यहाँ हजारों बुनकर रोजगार हो गए, सॉरी बेरोजगार हो गए। सबसे बुरी मार बंगाल के बुनकरों पर पड़ी। ब्रिटिश और यूरोपीय कंपनियों ने भारतीय माल खरीदने बंद कर दिए। उनके एजेंटों ने तयशुदा आपूर्ति के लिए बुनकरों को पेशगी देना बंद कर दिया। परेशान बुनकरों ने मदद के लिए बार बार सरकार से गुहार लगाई।
हम भूखों मर जाएँगे। 1823 में भारत की कंपनी सरकार को 12,000 बुनकरों की तरफ़ से एक पत्र मिला कंपनी को, जिसमें कहा गया कि हमारे पुरखे और हम लोगों को कंपनी से पेशगी मिलती थी, जिससे हम कंपनी के लिए बढ़िया कपड़े बुनकर अपने अपने परिवारों का पेट पालते थे। हमारी बदनसीबी है कि अब औरंग औरंग मतलब जहाँ पे कपड़ों को रख मतलब चीज़ों को जमा करके रखा, एक गोदाम की जैसे, ठीक है, ख़त्म कर दिए गए हैं, जिसकी वजह से हम लोग और हमारे परिवारों के पास आजीविका के साधन नहीं बचे हैं। हम बुनकर हैं और कोई दूसरा कारोबार नहीं जानते। अगर बोर्ड ऑफ़ ट्रेड हम पर कृपा नहीं करता और हमें कपड़े, कपड़ों के ऑर्डर नहीं दो, नहीं देता तो हम भूखे मर जाएँगे। ठीक है, कृपया इसे अपने अखबार में प्रकाशित करें। तो ये एक था। लेकिन असली दुर्दिन तो अभी आने वाले थे, यानी और बुरे दिन। 1830 के दशक तक भारतीय बाजार ब्रिटेन में बने सूती कपड़े से पट गए, यानी ज़्यादा हो गया यहाँ पे। दरअसल 1880 तक, 80 के दशक तक स्थिति ये हो गई थी कि भारत के लोग जितना सूती कपड़ा पहनते थे उसमें से दो तिहाई ब्रिटेन का बना होता था। ठीक है, क्यों? इससे न केवल बुनकरों बल्कि सूत काटने वालों की भी हालत खराब होती गई। जो लाखों ग्रामीण महिलाएँ सूत काट कर अपना जीविका चला रही थी वे बेरोज बेरोजगार हो गई। लेकिन भारत के हाथ करघों से होने वाली बुनाई अभी पूरी तरह खत्म नहीं हुई थी। इसकी वजह यह थी ये थी कि कपड़ों की कुछ किस्में मशीनों पर नहीं बन सकती थी। भला जटिल और मन मन भावन किनारे वाली साड़ियाँ या परंपरागत बुनाई वाले कपड़े मशीनों पर कैसे बन सकते थे। इन कपड़ों की न केवल रईसों के बीच बल्कि मध्यम वर्ग के बीच में भी काफ़ी मांग थी और न ही ब्रिटेन के पास कपड़ा मिलों में वह बेहद मोटा कपड़ा बनता था जिससे भारतीय गरीब पहनते थे। आपने भारत के पश्चिम में शोलापुर और दक्षिण भारत में स्थित मथुरा का जिक्र जरूर सुना होगा। ये शहर 19वीं सदी के आखिर में बुनकर बुनकरी के लिए नए महत्वपूर्ण केंद्र बनकर सामने आए। बाद में राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी ने भी लोगों से आह्वान किया कि वे आयातित कपड़े का बहिष्कार करें, यानी कि जो कपड़े वहाँ से आते हैं वो ना पहने और हाथ से कते सूत और हाथ से बुन, बुने कपड़े ही पहने। इस तरह खादी राष्ट्रवाद का प्रतीक बनती चली गई। चरखा भारत की पहचान बन गया और 1931 में उसे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के तिरंगे झंडे के बीच वाली पट्टी पर जगह दे दी गई। आइए देखें आजीविका के साधन गंवा चुके बुनकरों और सूत काटने वालों का क्या हुआ। उनमें से बहुत सारे तो खेतीहर मजदूर बन गए।
और कुछ काम की तलाश में शहर चले गए। बहुत सारे देश से बाहर अफ्रीका और दक्षिणी अमेरिका के बागों में काम करने के लिए चले गए। इनमें से कुछ हथकरघा बुनकर को बम्बई यानी कि मुंबई, अहमदाबाद, शोलापुर, नागपुर और कानपुर में खुले कपड़ा कारखानों में नौकरी मिल गई। फिर हुआ सूती कपड़ा मिलों का उदय। भारत में पहली कपड़ा सूती मिल अठारह सौ चौवन में मुंबई में स्थापित हुई। ये कताई मिल थी। उन्नीसवीं सदी के शुरुआत से ही भारत से इंग्लैंड और चीन का होने वाले कच्चे कपास का निर्यात बम्बई के एक महत्वपूर्ण बंदरगाह बन चुका था। बम्बई पश्चिमी भारत की काली मिट्टी वाला उस विशाल पट्टी से काफ़ी निकट था जहाँ कपास की खेती की जाती थी। तो ये कपास की खेती के लिए कौन सी मिट्टी चाहिए? काली मिट्टी चाहिए। जब वहाँ सूती कपड़ा मिलों की स्थापना हुई तो उन्हें कच्चा माल आसानी से मिल जा मिल जाता था। सन 1900 तक आते आते बम्बई में 84 कपड़ा मिलें चालू हो चुकी थी सूती कपड़ा। उनमें से बहुत सारी मिलें फारसी और गुजराती व्यापारियों ने खोली थी, जो चीन के साथ व्यापार के ज़रिए काफ़ी पैसा कमा चुके थे। उस दौरान दूसरे शहरों में भी कई ऐसे कारखाने खोले गए। अहमदाबाद में पहला कारखाना अठारह सौ इकसठ में खुला। अगले ही साल संयुक्त प्रांत स्थित कानपुर में भी एक खान संयुक्त प्रांत जिसको उत्तर प्रदेश कहते हैं, ठीक है, कारखाना खुला। सूती कपड़ा मिलों की बढ़ती हुई संख्या के कारण मजदूरों की मांग भी बढ़ने लगी। हज़ारों गरीब काश्तकार, दस्तकार और खेतीहार कामगार कारखानों में काम करने के लिए शहर की तरफ़ जाने लगे। प्रारंभिक कुछ दशकों के दौरान भारतीय कपड़ा कारखानों की बहुत सारी समस्याओं से जूझना पड़ा। सबसे पहली समस्या तो ये थी कि उस उद्योग को ब्रिटेन से आए सस्ते कपड़ों का मुकाबला करना पड़ता था। ज़्यादातर देशों में सरकारें आयातित वस्तुओं पर सीमा शुल्क लगाकर अपने देश में औद्योगिकरण को बढ़ावा देती थी। इससे प्रतिस्पर्धा खत्म नहीं हो जाती और संबंधित देशों के नवजात उद्योगों को संरक्षण मिलता था। परंतु औपनिवेशिक भारतीय सरकार ने स्थानीय लोग, स्थानीय उद्योगों को आमतौर पर इस तरह की सुरक्षा नहीं दी, क्योंकि अभी भी अंग्रेज़ ही थे, है ना? तो उनको तो ऐसी सुरक्षा नहीं मिली। लिहाजा भारत में औद्योगिक सूती वस्त्र उत्पादन की पहली बड़ी लहर प्रथम विश्व युद्ध के समय दिखाई दी, जब ब्रिटेन से आने वाले कपड़ों की मात्रा में काफ़ी कमी आ गई और सैनिक जरूरतों को पूरा करने के लिए भारतीय कारखानों से कपड़े का उत्पादन बढ़ाने की मांग की जाने लगी। यानी कपड़े अब और ज़्यादा ज़रूरत होने लगे। टीपू सुल्तान की तलवार और वुड्स स्टील। भारतीय इस्पात और लोह धातु कला की कहानी हम टीपू सुल्तान की एक मशहूर किस्से से करते हैं। ये वे टीपू सुल्तान हैं जिन्होंने 1799 तक मैसूर पर शासन किया और अंग्रेज़ों से चार लड़ाइयाँ लड़ी, जिसको हम पहले पढ़ चुके हैं। हाथ में तलवार लिए लड़ते लड़ते मारे गए। टीपू की विश्वविख्यात तलवारें आज इंग्लैंड के संग्रहालयों की बहुमूल्य संपत्ति हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि टीपू की सुल्तान इतनी खास क्यों थी? दरअसल इस तलवार की धार इतनी सख्त और पैनी थी कि दुश्मन के लोह कवच को भी आसानी से चीर सकती थी।
इस तलवार में यह गुण कार्बन की अधिक मात्रा वाली वुड्स नामक स्टील से पैदा हुआ था, जो पूरे दक्षिण भारत में बनाया जाता था और इस वुड्स स्टील की तलवारें बहुत पैनी और लहरदार होती थी। इनकी यह बनावट लोहे में गड़े कार्बन के बेहद सूक्ष्म कणों से पैदा होती थी। टीपू सुल्तान की मृत्यु के एक साल बाद 1800 में मैसूर की यात्रा करने वाले फ्रांसीसी बुकानन ने इस बात का ब्यौरा दिया है कि मैसूर की सैकड़ों प्रगलन भट्टियों में वुड्स स्टील किस तरह बनाया जाता था। इन भट्टियों में लोहे को काट कोयले के साथ मिलाकर मिट्टी की छोटी छोटी हांडियों में रख दिया जाता था। तापमान के जटिल उतार चढ़ाव को नियंत्रित करते हुए प्रागलक इस्पात की सिल्लियाँ तैयार कर लेते थे, जिनका न केवल भारतीय बल्कि पश्चिमी और मध्य एशिया में भी तलवार बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता था। वुड्स असल में कन्नड़ शब्द उक, उक्कू और तेलुगु शब्द हुक्कू और तमिल और मलयालम शब्द उरुक्कू यानी कि स्टील का ही बिगड़ा हुआ अंग्रेज़ी रूप है। भारतीय वुड्स स्टील ने यूरोपीय वैज्ञानिकों को काफ़ी आकर्षित किया। विश्वविख्यात वैज्ञानिक और बिजली के विद्युत चुंबक का आविष्कार करने वाले माइकल फैराडे ने भारतीय वुड्स स्टील की विशेषता को चार साल मतलब चार साल तक उसका अध्ययन किया, परंतु दक्षिण भारतीय में इतनी प्रचलित वुड्स स्टील निर्माण प्रक्रिया उन्नीसवीं सदी के मध्य आते आते पूरी तरह से लुप्त हो चुकी थी। क्या बता सकते हैं ऐसा क्यों हुआ? भारत पर अंग्रेज़ों की जीत के साथ ही यहाँ तलवार और हथियारों का उद्योग समाप्त हो गया था और भारतीय कारीगरों द्वारा बनाए गए लोहे और इस्पात का स्थान इंग्लैंड से आए लोहे और इस्पात ने ले लिया था। गाँव की उजड़ी भट्टियाँ। ये देखिए बिहार का एक लोहा कारखाना। वुड्स स्टील उत्पादन के लोहे के परिशोधन की बेहद परिष्कृत तकनीक ज़रूरी थी, परंतु भारत में उन्नीसवीं सदी के अंत तक लोहे का प्रगलन एक सामान्य गतिविधि थी। खासतौर से बिहार और मध्य भारत के हर एक ज़िले में एक प्रगालक कार कारगर थे जो लोहा बनाने के लोहे के स्थानीय भंडारों का इस्तेमाल करते थे। इसी लोहे के कारखानों में दैनिक इस्तेमाल और दैनिक इस्तेमाल के औज़ार और साधन बनाए जाते थे। ज़्यादातर भट्टियाँ मिट्टी और धूप में सुखाई गई ईंटों से बनी होती थी। प्रगलन काम करते, काम पुरुष करते थे, जबकि महिलाएँ धोकनी चलाती थी। धोकनी होता है हवा फेंकने का यंत्र, इसको आप लोगों ने देखा भी होगा। पहले की कई ऐसी फ़िल्में जिसमें ऐसा दिखाया गया है। ये देखिए, ठीक है, ये भट्टी, ये धोकनी ऐसे ऐसे चलती है, ये ऊपर से यहाँ से हवा दी जाती है, ऊपर नीचे किया जाता है। धोकनी फेंकती रहती थी।
उन्नीसवीं सदी के अंत तक आते आते लोहे के प्रगलन का हुनर खत्म होने लगा। ज़्यादातर लोगों, ज़्यादातर गाँव में भट्टियाँ ठंडी पड़ चुकी थी और लोहे का उत्पादन घटता जा रहा था। ऐसा क्या हुआ? इसकी एक वजह तो क्या है, वन कानूनी थे जिनके बारे में हम लेसन फोर में पढ़ चुके हैं। औपनिवेशिक सरकार ने आरक्षित वनों में लोगों के प्रवेश पर पाबंदी लगाती थी। जैसे हमने देखा कि जंगल अब उनके नहीं रह गए थे और लोहा अयस्क भी वह कहाँ से ला सकते थे। वन कानूनों को नज़रअंदाज करते हुए वे अक्सर चोरी छिपे जंगलों में जाकर लकड़ी इकट्ठा करके लाते, परंतु अब लंबे समय तक केवल वे इसे अपना कारोबार जारी नहीं रख सकते थे। लिहाजा बहुत सारे कारीगरों ने पेशा छोड़ दिया और आजीविका के वो दूसरे साधन ढूँढने लगे, क्योंकि पेट तो पालना ही पड़ेगा। कुछ क्षेत्रों में सरकार ने जंगलों की आवाजाही की अनुमति दी थी, लेकिन क्या बोला था उनसे, लेकिन कारीगरों को अब प्रत्येक भट्टी के लिए वन विभाग को बहुत भारी कर चुकाने पड़ते थे, जिससे उनकी आय गिरती जा रही थी। उन्नीसवीं सदी के आखिर तक ब्रिटेन से लोहे और इस्पात का आयात भी होने लगा। भारतीय कुम्हारों के जो घरेलू बर्तन और औजार आदि बनाने के लिए आयातित लोहे का इस्तेमाल करने लगे। इसकी वजह से स्थानीय प्रगलकों द्वारा बनाए जा रहे लोहे की मांग कम होने लगी। बीसवीं सदी की शुरुआत तक लोहा और इस्पात बनाने वाले कारीगरों के सामने एक बहुत बड़ी चुनौती आ गई। भारत में लोहा व इस्पात के कारखानों का उदय। साल 1904 की बात है, अप्रैल के महीने में अमेरिकी भूवैज्ञानिक चार्ल्स वेल्ड और जमशेदजी टाटा के सबसे बड़े बेटे दोराबजी टाटा छत्तीसगढ़ में लोह अयस्क भंडारों की खोजबीन करते हुए घूम रहे थे। वे भारत में एक आधुनिक लोह और इस्पात संयंत्र लगाना चाह लगाने के लिए अच्छे लोह अयस्क भंडारों की तलाश में कई महीनों काफ़ी पैसा खर्च कर चुके थे। जमशेदजी टाटा भारत में बड़ा लोह एवं इस्पात कारखाना लगाने के लिए अपनी संपत्ति का बड़ा भाग खर्च करने को तैयार थे, लेकिन इसकी पहली शर्त ये थी कि उम्दा लोहा अयस्क भंडारों का पता लगा लिया जाए, उसके बाद ही हम कोई आगे काम बढ़ाएँगे। एक दिन कई घंटे तक जंगल की खाक छानने के बाद वेल्ड और दोराब जी एक गाँव से छोट गाँव छोटे से गाँव में जा पहुँचे। वह उन्होंने देखा कि कुछ स्त्री पुरुष टोकरियों में भर कर लोहा अयस्क ले जा रहे थे। ये अगरिया समुदाय के लोग थे। जब उनसे पूछा गया कि ये अयस्क कहाँ से लाए तो उन्होंने दूर स्थित पहाड़ी की तरफ उंगली उठा दी। वेल्ड और दोराबजी घने जंगलों से होते हुए काफी देर बाद थक कर उस पहाड़ी पर जा पहुँचे। पहाड़ी का अध्ययन करने के बाद वेल्ड ने बताया कि उन्हें जिस चीज़ की तलाश थी वह मिल चुकी है। रजरा पहाड़ियों दुनिया के सबसे बेहतरीन लोहे अयस्क भंडारों में से एक थी, लेकिन अब परेशानी ये थी कि ये इलाका सूखा था और कारखाना चलाने के आसपास पानी पानी ही नहीं था। लिहाजा कारखाना लगाने के लिए सही जगह के बारे में टाटा जी की तलाश जारी रही। अगरिया समुदाय के लोगों ने ही लोह अयस्क का एक और स्रोत ढूँढने में मदद की, जहाँ से भिलाई स्टील संयंत्र अयस्क की आपूर्ति की गई। कुछ सालों बाद सुवर्ण रेखा नदी के तट पर बहुत सारा जंगल साफ़ करके फैक्ट्री और एक औद्योगिक शहर बसाने के लिए जगह बनाई। इसी शहर को हम जमशेदपुर के नाम नाम दिया गया। इस स्थान पर लोह अयस्क भंडारों के निकट पानी भी उपलब्ध था। यहाँ टाटा आयरन स्टील, जिसको हम टिस्को कहते हैं, उसकी स्थापना हुई, जिसमें 1912 से स्टील का उत्पादन होने लगा। ये आपकी स्टील कंपनी। आमतौर पर ब्रिटेन में बने स्टील का आयात, ब्रिटेन में बने स्टील का आयात कर रहा था। भारत में रेलवे की विस्तार की वजह से ब्रिटेन में बनी पटरियों की यहाँ भारी मांग थी। काफ़ी समय तक भारतीय रेलवे से जुड़े अंग्रेज़ विशेषज्ञ मानने को तैयार नहीं थे कि भारत में भी सबसे सर्वश्रेष्ठ इस्पात का निर्माण संभव है। जब तक टिस्को की स्थापना हुई, हालात बदलने लगे। 1914 में पहला विश्व युद्ध हुआ। ब्रिटेन में बनने वाले इस्पात को यूरोप में युद्ध संबंधी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए झोंक दिया गया। इसी तरह भारत आने वाले ब्रिटिश स्टील की मात्रा में काफ़ी गिरावट आई और रेल और रेल की पटरियों और रेल की पटरियों के लिए भारतीय रेलवे टिस्को पर आश्रित हो गया। जब युद्ध लंबा खिंच गया तो टिस्को को युद्ध के लिए गोलों के खोल और रेलगाड़ियों के पहिए बनाने का काम भी सौंप दिया गया। 1919 तक ये स्थिति यह हो गई कि टिस्को में बनने वाला 90 प्रतिशत इस्पात को औपनिवेशिक सरकार ही खरीद लेती थी। जैसे जैसे समय बीता, टिस्को समूचे ब्रिटिश साम्राज्य में इस्पात का सबसे बड़ा कारखाना बन चुका था। सूती कपड़े की तरह लोहे और इस्पात के मामलों में भी औद्योगिक विस्तार तभी शुरू हुआ जब भारत में ब्रिटिश आयात गिरने लगा। भारतीय औद्योगिक वस्तुओं की मांग में इजाफा हुआ। ये बदलाव पहले विश्व युद्ध के दौरान और उसके बाद सामने आए। जैसे जैसे राष्ट्रीय आंदोलन सुविकसित हुआ, औद्योगिक वर्ग और ताकतवर हो गया और सरकारी संरक्षण की मांग बुलंद होती गई। भारत पर अपना नियंत्रण बनाए रखने के लिए संघर्षरत ब्रिटिश सरकार को औपनिवेश शासन के आखिरी दशकों में इनमें से बहुत भारी मांगें माननी पड़ी। चलेंगे हम आगे देखते हैं क्या हुआ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।